नमस्कार, मैं आनंद कुमार। क्या आप भी यूपी पुलिस radio operator परीक्षा को लेकर चिंतित हैं? यदि हाँ, तो आपने एकदम सही वीडियो पे क्लिक किया है। आप वीडियो पर अंत तक बने रहें और यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लें। प्यारे साथियों, इस एग्ज़ाम को लेकर आप सब लोगों को पता है कि अभी तक कोई पुख्ता अपडेट नहीं दी है। अभी तक जो भी अपडेटें आ रही हैं, जो भी बताई जा रही हैं, ये सब टोटल मनगढ़ंत एकदम फर्जी है। किसी के पास कोई भी सोर्स नहीं है, सब अपने मन से एक तारीख बना दे रहे हैं। अभी पिछले पंद्रह दिनों से कई सारे लोग इस पर वीडियो बना रहे हैं, लेकिन किसी के पास भी कोई फैक्चुअल जानकारी नहीं है। हम लोग प्रयास कर रहे थे कि एक ट्विटर अभियान किया जाए, इसके लिए कुछ बड़े यूट्यूबर साथ आए भी, जैसे मालवीय क्लासेस और कुछ, लेकिन बहुत सारे लोग आपके साथ नहीं हैं। एक दो लोग आपका साथ दे रहे हैं, बाकी लोग आपके साथ नहीं हैं। उसका एक कारण ये भी है कि आप लोगों की संख्या जो हम लोगों की है वो बहुत कम बच्चे इस परीक्षा में शामिल हो रहे हैं। तो अब आप लोगों को ही ये जिम्मेदारी उठानी पड़ेगी। मैंने पहले भी एक प्रयास किया था कि हम लोग लखनऊ चलें और भर्ती बोर्ड से इस परीक्षा से जुड़ी हुई सारी समस्याओं के बारे में जानें। ये परीक्षा इतनी लेट क्यों हो रही है, या कब होगी, दो हज़ार तेईस में होगी या दो हज़ार चौबीस में कराने का प्लान है सरकार का, या इस एग्ज़ाम को नहीं कराने का प्लान है। जो भी बातें हैं हम लोग भर्ती बोर्ड से जानने का प्रयास करेंगे। तो आप लोगों से मेरा निवेदन है कि कृपया जो बच्चे लखनऊ चल सकते हैं हम लोगों के साथ, वो लखनऊ चलने के लिए तैयार हो जाएं। पंद्रह मई का समय हम लोगों ने डिसाइड किया है, उस दिन लखनऊ चला जाएगा। और जो लोग लखनऊ नहीं भी पहुंच सकते हैं, यदि उनके कुछ सवाल या सुझाव हैं तो वो हमारे व्हाट्सएप नंबर पे भेज सकते हैं। इसके अलावा जो लोग नहीं जा पा रहे हैं उन लोगों से मेरा अनुरोध है, कहना है कि इस वीडियो को, आज का सोशल मीडिया का युग है, आप जो भी ग्रुप जहां भी आप जुड़े हुए हैं उसमें इसको वीडियो को शेयर कर सकते हैं। और जो लोग लखनऊ चलने के इच्छुक हैं वो मेरे mobile number nine eight one zero four five five seven six one पे कॉल करें और मेरे साथ पंद्रह मई को सहयोग करें, ताकि जो भी सवाल हैं भर्ती बोर्ड से जाने जा सकें। भले ही भर्ती बोर्ड आज से छः महीने बाद की या साल भर बाद की एक डेट डिसाइड कर दे, बच्चे अपनी तैयारी में जुट जाएं। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि वो मई में ही एग्ज़ाम करा दें, वो अभी से लेकर छः महीने बाद तक की कोई भी डेट डिसाइड कर दें और बच्चे अपनी पढ़ाई में जुट जाएं, वो अपनी तैयारियों में जुट जाएं। लेकिन हकीकत ये है कि अभी तक भर्ती बोर्ड की तरफ से कोई जानकारी नहीं आ रही है और ना ही मेरे को लग रहा है वो इस, इस बात को लेकर के सीरियस हैं। तो आपके कुछ अन्य सवाल भी हैं तो आप हमें कर सकते हैं। इसके अलावा जो बड़े यूट्यूबर हैं, मेरा उन लोगों से निवेदन है कि कृपया लखनऊ चलने को लेकर आप एक वीडियो बनाएं। कुछ बच्चे, मैं चाहता हूं कम से कम एक सौ से अधिक बच्चे हमारे साथ जब मैं लखनऊ पहुंचूं तो जुड़ें और भर्ती बोर्ड से सारी सच्चाई जानी जा सकें। मेरा ऐसा कोई इरादा नहीं है कि मैं इस एग्ज़ाम मैं इस एग्ज़ाम का श्रेय लेना चाहता हूँ। मेरा श्रेय लेने का इरादा नहीं है। मेरा इरादा सिर्फ इतना है कि मैं ये चाहता हूँ कि एग्ज़ाम हो, क्योंकि मैं खुद भी एज ए अभ्यर्थी इस एग्ज़ाम में शामिल होऊंगा और मुझे खुद भी एक जॉब की ज़रूरत है। तो आप लोगों से मेरा निवेदन है, जो भी बड़े यूट्यूबर हैं इसको लेकर एक वीडियो बनाएं ताकि एग्ज़ाम से जुड़ी हुई जो भी जानकारियां हैं वो हम लोग भर्ती बोर्ड से जान सकें। और अगली रणनीति पे जल्द ही अगला वीडियो मैं आप लोगों के सामने लेकर आऊँगा। तब तक आप लोग अपने प्रयास में लगे रहिए। प्यारे दोस्तों, जय हिंद।